Welcome to my youtube channel. तो आज मैं बनाने वाली हूँ ये वाला frock बिल्कुल सेम। तो इसके लिए मैंने ये कपड़ा था मेरे पास बचा हुआ इस तरह का, बट कलर सेम नहीं था, बट frock जो है एंड में देखना बिल्कुल सेम बनेगा। तो stitching से रिलेटेड आपको सारी वीडियोस मेरे चैनल पर मिलने वाली हैं, तो आप जल्द से चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो स्टार्ट करते हैं इसकी कटिंग। तो सबसे पहले आपने देखा कपड़े को मैंने इस तरह से फोर फोल्ड कर लिया है और इसकी लेंथ जो है ये मेरे पास साढ़े बीस इंच थी। तो सबसे पहले यहाँ पर मैं एक इंच पर मार्क कर लूँगी। इस तरह से पूरा नीचे तक एक इंच पे मार्क कर लेना है। अब इसकी कटिंग की करते हैं तो ऊपर से जो शोल्डर है ये साढ़े पाँच इंच रखूँगी मैं और आर्म होल पाँच इंच पर। और शोल्डर की जो नाप रखा है मैंने ये एक इंच जो एक्स्ट्रा निकाली है बाहर को इसे छोड़ कर रखा है। अब चेस्ट का मार्क कर रही हूँ यहाँ पे सात इंच पर, यहाँ पे कमर का साढ़े छः इंच पर और नीचे से ये मेरा आएगा साढ़े नौ इंच तक, एक इंच जो मार्क किया है उसे छोड़कर ये पूरा ही रख लूँगी घेरा। यहाँ पर इस तरह से इसे जॉइन कर देना है और अब यहाँ पे आर्म होल की शेप दे देनी है इस तरह से। ये जो मार्क किया है मैंने ये stitching वाला है, तो एक इंच एक्स्ट्रा कपड़ा छोड़कर यहाँ पर कट कर लेना है इस तरह से। अब नीचे की साइड यहाँ पर डेढ़ इंच पर मार्क करना है, इसे यहाँ से कर्व शेप देते हुए इसे यहाँ पे कट कर लेना है, क्योंकि बाद में जो है ये साइड में से ना इसके कोने लटक जाते हैं, इसलिए इस तरह से इसे कट कर लेना है। अब फ्रिल बनाने के लिए लेंथ यहाँ पर छः इंच है और चालीस इंच चौड़ी पट्टी ली है ये मैंने। अब इसका एक पीस निकाल लेंगे। ये जिस पे मैंने मार्किंग किया था ये फर्स्ट फ्रंट साइड वाला आ जाएगा मेरा। अब यहाँ पे जहाँ पे ये एक इंच का गैप देकर लगाया था यहाँ पे ग्यारह इंच पे मार्क करना है और इसे यहाँ पर मैं एक सिलाई लगा लूँगी। पक्की सिलाई कर लेनी है यहाँ पर। अब सिलाई करने के बाद ये देखिए इस तरह से आ जाएगा। अब इसे खोल कर ये इस तरह से आ जाएगा, नीचे की साइड चुन्नट सी आ जाएगी इस तरह से मेरी। अब बैक साइड से हाफ कपड़ा दोनों साइड रखकर, हाफ उस साइड और हाफ इस साइड यहाँ पर रखकर सिलाई लगा लूँगी। अब इस तरह से ये हो गया है रेडी। अब इसको डबल फोल्ड करेंगे, यहाँ से नेक की मार्किंग कर लेते हैं। तो नेक की विड्थ जो है दो इंच पर ले रही हूँ और लंबाई मैं पाँच इंच पर ले रही हूँ। अब इसको इस तरह से शेप दे देनी है गले की नेक की और इसको यहाँ पर कट कर लेना है। बैक साइड का भी इस तरह से दो इंच पर चौड़ाई और दो इंच लंबाई, इस पर पीछे हुक लगेगा तो इसके लिए यहाँ पर साढ़े तीन इंच पर मार्क कर लेना है और इसको मैं यहाँ पे पहले कट कर लूँगी और जो साढ़े तीन इंच पर लगाया है इसको बाद में करेंगे। तो फ्रंट साइड का नेक बनाएंगे। तो मैंने इस तरह से नेक की शेप में ही एक पट्टी कट कर ली है, इसको इस नेक के ऊपर रखकर स्टिच कर लूँगी। आप चाहें तो उरेब की पट्टी या कैनवस से भी नेक बना सकते हैं। पट्टी स्टिच करने के बाद अब इस यहाँ पर अंदर की साइड कट्स लगा लेने हैं छोटे छोटे से, और कट्स बिल्कुल अंदर तक नहीं लगने चाहिए, सिलाई नहीं कटनी चाहिए। स्टिच करने के बाद अभी पट्टी को इस तरह से अंदर की तरफ रख कर इसे फोल्ड कर लेना है। आप चाहें तो इस पर हैंड स्टिच भी कर सकते हैं।
अब ये बैक नेक है, ये जो मैंने साढ़े तीन इंच पर मार्क किया था, इसे इस तरह से यहाँ पर कर लेना है। और ये मैंने दो इंच चौड़ी पट्टी ली है, इसको यहाँ पर इस पर रख कर रब करूँगी, जो दूसरी साइड पे निशान आ जाएँगे चौक से। अब इसे डार्क कर लेना है। अब सीधी साइड से रखते हुए इसको यहाँ पर इस तरह से, अब इसको मैं स्टिच करूँगी, एक सिलाई लगाऊँगी इस तरह से। और यहाँ इसे इसे बैक घुमा लेना है। नीचे की साइड जो है ये हल्की सी नोक शेप में बनाना है, ट्रायंगल शेप में, और इसको वापस ले जाना है। बिल्कुल थोड़ा सा एक पैर का गैप छोड़ते हुए सिलाई लगानी है दूसरी, इस तरह से। अब बीच में से इसे कट कर लेना है और इसको भी मैं पीछे की तरफ पलटते हुए स्टिच कर लूँगी, एक सिलाई लगा लूँगी। और नीचे की साइड जो है यहाँ पर ये नोक है, यहाँ पर थोड़े से कट्स लगा लेने हैं ताकि फिनिशिंग से ये फोल्ड हो जाए। अच्छे से इसे कर लेना है स्टिच नीचे की तरफ से खासकर। देखिए इस तरह से हो गया है। अब अंदर की साइड यहाँ पर इसे फोल्ड कर लेना है, इस तरह से सिलाई लगा लेनी है। और बैक नेक भी मैंने बना लिया है पट्टी जोड़कर। अभी देखिए पीछे की साइड का ये मेरा एक्स्ट्रा आ रहा है क्योंकि आगे की साइड से एक इंच का फोल्ड कर लिया था, तो इसे बराबर कर लेना है। और उसके बाद ये आर्म होल वाली साइड से यहाँ पे इसे डबल सिलाई लगा लूँगी मैं, डबल फोल्ड करके। अब नीचे की साइड इसकी फ्रिल अटैच करनी है, तो यहाँ पर ये इस तरह से चुन्नट डालते हुए नीचे की साइड इस पर मैं फ्रिल लगा लूँगी, फ्रंट और बैक साइड दोनों में इस तरह से ये लग चुकी है। अब नीचे से इसे डबल फोल्ड कर लूँगी, डबल फोल्ड हो चुकी है। अब सिंपल बस इसकी फिटिंग की सिलाई लगा लेनी है और इस तरह से ये मेरा frock बनकर रेडी हो जाएगा। और ये देखिए इस तरह से ये कुछ है मेरे पास, बटन्स बोल सकते हैं इन्हें या टैसल्स, तो ये यहाँ पर मैं इसे पेस्ट कर लूँगी ग्लू की हेल्प से और ये बिल्कुल वैसे ही मेरा frock बनकर रेडी हो गया।
कमेंट में बताना बिल्कुल सेम वैसी है या नहीं। Thank you for watching.